वेरी गुड़ आप्टून तोल अफ्यू आज हम भीले साइड डिजाइन में इस फूर चल लाई थे अपनी उसमा पने रेंडम लॉजिक और इस्टो लॉजिक फॉर्म पढ़ रहे थी रेस्ट इस्टो सेकर बगेर और लास्ट लेक्चर में अपने अज अपने से सिलिबस को अगे बढ़ाते हुई सिस्टो लेक और इस पढ़ हें ठीक है सिस्टो लेक और पन 100-1000 तोब से जाद़ आपन कर सकते हैं सिस्तोलिक अरे कर सकते हैं इसका यूज करके पन 100-1000 से जाद़ आपन ट्रांजिस्टर को एक चिप पर, एक सिंगल आईटिकेर सेट फपन उसको डिजाइन कर सकते हैं, तिक है, उसे, सिंगल इंटिकेर सेट पर्टिकुलर्ली वन क्लास ऑफ फेलल र्टोसेसर हैं, यदि बीन दिफाइन, नेम शेस्टुलेक अरे, ठेक है, नेम सेटुलेक अरे, दू तू नेम क्लास दा रेत्मिक ब्लॉड फिलो ठीक है एंड फिलो थो हीमन और ट्रीप्स आफ्टर इच हार्ट वीड प्रत्तिक हार्ट वीड में से इसको इसको डाटा को भी अपन उसमें फिलो करा सकते हैं ठीक है बेसिकली दा कंसेप्ट ऑफ स्टूल क्रोसिंग अ कम प्रr कम कर सकते हैं, and the connections, the connections are formed to so that data can be accepted, connections are formed so that data can be accepted and processed at each stage, प्रत्तिक stage पर डाटा हुगा कर सकते हैं, accept कर सकते हैं, and process कर सकते हैं, with the result ready for output to the next stage, देखें, और उस data को अपन with the results ready for outputs and to the next stage as new data reach at the current stage, जो अपन data है, process के दोरान, इस stage पर बनका कर दाज़ रेल्ट निकार कि उस data को outputs को अपन next stage के लिए data के लिए भी भी बनेख सकते हैं, reach at the current stage, current stage पर रहती हुए भी बनेख, इसके तीन examples हैं, systolic array के, three examples of parallel computational systems are as follow, इसके तीन examples हैं, three examples of parallel computational systems are as follow, ठीक है, example भी इसके दी हुए, तीन examples होते हैं, इसके तोरा मैं systolic array को समझ सकते हैं, इसका पहला example है, systolic matrix multiplications, पहला जो example का है, वो कहला आता है, systolic matrix multiplication, systolic matrix multiplication, ठीक है, and second है, general linear system solver, क्या होता है, second, general linear system solver, second इसके example है, general linear system solver, and third आता है, bit serial processing elements, ठीक है, यह तीन क्या है, systolic array के examples है, they are examples of parallel computational systems are as follow, ठीक है, कौन कौन से हैं, एक है systolic matrix multiplications, and second है, general linear system solver, and third है, bit serial processing element, ठीक है, यह means के element है, ठीक है, यह था अपना क्या systolic array, ओके, thank you, क्यास्वाद धिस्वाद क्यांव tua